नमस्कार, दशावतार की इस गाथा में स्वागत है आपका। पिछली कड़ी में हमने जाना पुराणों में वर्णित 24 अवतारों के बारे में, और अब हम सुनेंगे प्रमुख 10 अवतारों की कथा श्रीमती विद्या सिंह रचित इस काव्यांजलि के माध्यम से, जिसका नाम है संभवामि युगे युगे। तो प्रश्न वही है, क्यों लेते हैं भगवान Vishnu अवतार? तो ये जो प्रमुख 10 अवतार हैं भगवान Vishnu के, ये न केवल धर्म संस्थापना के उद्देश्य से इस संसार में आए, बल्कि क्रमानुसार इस संसार की उत्पत्ति की कहानी भी कहते हैं, एवोल्यूशन की कहानी भी कहते हैं। अगर आप डार्विन की एवोल्यूशन की थ्योरी को उठाकर देखें तो उसका संबंध तो सीधे सीधे इन दशावतारों से स्थापित हो जाता है। और तो और संसार के इस क्रमगत उद्भव का प्रमाण तो मनुष्य जीवन में भी मिल जाता है। गर्भावस्था व जीवन काल के दौरान जिस प्रकार मनुष्य भिन्न भिन्न अवस्थाओं से होकर गुजरता है, वो ठीक एवोल्यूशन जैसी है, उद्भव जैसी है। तो प्रारंभिक अवस्था लगभग सभी प्राणियों की एक सी होती है। गर्भ के भीतर एक पूंछ भी होती है, एक टैडपोल जैसी। वो matsya अवतार की भांति है, तरण करता है, गर्भ में तैरता है और धीरे धीरे वह पूंछ लुप्त होती जाती है, भीतर की तरलता भी कम होती जाती है, koorma अवतार के लक्षण दिखने लगते हैं, आकार बढ़ता जाता है, स्वरूप भी बदलता जाता है और फिर अगली स्थिति हो जाती है varah अवतार जैसी। जब वो और अधिक चलायमान हो जाता है, वो खोजने लगता है अपना मार्ग। जैसे varah ने खोजा था पृथ्वी को, वो भी अपनी पृथ्वी को तलाश करने लगता है और फिर narsingh की भांति अंततः अपना मार्ग खोज ही लेता है, खंभे के समान योनि मार्ग से छोटे शिशु के रूप में vaman अवतार के समान अवतरित हो जाता है। उसके बाद शिक्षा काल में वो ram है, कर्म क्षेत्र में वो krishna है और वृद्धावस्था में वो buddha हो जाता है। जैसे संसार प्रतीक्षा में है kalki की, मनुष्य भी प्रतीक्षा में है अपने श्रेष्ठतम, सर्वोत्तम, उत्कृष्ट रूप की। कहते हैं जो पूरी तरह 64 कलाओं से युक्त होने वाला है, जो सर्वगुण संपन्न ईश्वर का स्वरूप होने वाला है, जो जन्म मृत्यु के बंधन से मुक्त होने वाला है। और हम सबको ये जो मनुष्य का जन्म मिला है, ये भी किसी अवतार से कम नहीं है। इस जानकारी के साथ अब चलते हैं मूल कथा वस्तु की ओर और जोड़ते हैं कड़ियां संभवामि युगे युगे की इस काव्यांजलि में।
इस श्रृंखला की प्रत्येक कड़ी में हम जोड़ेंगे प्रत्येक अवतार से जुड़ी हुई कथा, उनके अवतरण का प्रयोजन। और सबसे पहला अध्याय है दशावतार। अशेष विश्व वैचित्र्य रचना रुचये नमः, माया गहन गूढ़ाय नाना रूपाय विष्णवे। अशेष विश्व वैचित्र्य रचना रुचये नमः, माया गहन गूढ़ाय नाना रूपाय विष्णवे। आद्यंतहीन अचिंत्य के 10 रूप विदित ललाम है, त्राता विधाता सृष्टि के हे श्रीश कोटि प्रणाम है। matsya koorma varah रूप धर तूने धरणी का उद्धार किया, narsingh रूप में प्रकट हुए हिरण्यकशिपु का संहार किया। असुर राज बलि ने जब तीनों लोकों को विजित किया, धन धरा मान देवों का हर निज बाहुबल से अपहरित किया। देवों की दीन दशा देख करुणानिधि का मन द्रवित हुआ, vaman बटुका रूप धर पहुंचे, बलि यज्ञ जहां उपचरित हुआ। बलि के करबद्ध निवेदन को श्रीहरि ने दिया पर्याप्त मान। बोले, धन संपदा न दो मुझको, बस दो तुम तीन पग भूमि दान। प्रभु ने आकार विस्तृत करके विराट रूप धर सबको चकित किया। विशाल पदों से तीन पगों में त्रैलोक्य भूमि अधिग्रहित किया। सहस बाहु क्षत्रिय नृप का आतंक घोर जब व्याप्त हुआ, ऋषि मुनियों संग आश्रम कंपित, यज्ञ धर्म अभिशप्त हुआ। जमदग्नि पुत्र बन parashuram ने धरती पर तब अवतार लिया। धनु परशु करों में धारण कर दुष्टों का प्रबल संहार किया। त्रेता में ram अवतरित हुए, रावण लंका को विजित किया। आसुरी प्रवृत्तियों से संत्रस्त समाज धर्म संरक्षित किया। द्वापर में krishna का रूप धरा, असुर कंस संहार हेतु, अधर्म अनैतिक कृत्यों से डूबे जन के उद्धार हेतु। अधर्म अन्याय नियंत्रण हित पांडव के पक्ष में खड़े रहे। अन्यायी कौरव नष्ट हुए, सत्य संग श्री krishna अड़े रहे।
सत्य, अहिंसा, दया, समता को गौतम रूप धर किया प्रतिष्ठित। कर्मकांड पाखंड मिटाया, शुद्धोधन गृह हुए अवतरित। अब कलयुग में सब पाप नाश हित, प्रभु kalki रूप धरेंगे वे। अब कलयुग में सब पाप नाश हित, प्रभु kalki रूप धरेंगे वे। इस धरती को निष्पाप शुद्ध अवतरित हो पुनः करेंगे वे। ऋषि मुनि ज्ञानी सब जन का विश्वास है, सबका अभिमत है। संभवामि युगे युगे का उद्घोष सत्य है, शाश्वत है। दशावतार के संक्षिप्त विवरण के साथ आज की कड़ी को यहाँ समाप्त करती हूँ। अब से रोज़ एक एक कड़ी हम जोड़ेंगे और हर अवतार की कथा को काव्यात्मक रूप में सुनेंगे। जय श्री हरि, जय भारत।